दोस्तों नमस्कार, ITI technical course YouTube channel पे एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी जो नवोदय विद्यालय के एग्ज़ाम होने वाले हैं 8 मार्च से, तो उसमें से जो 15 नंबर के क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाएंगे तो आप लोग ज़रूर देखना। ये पेपर प्रीवियस ईयर पेपर है। 15 क्वेश्चन यानी 15 चैप्टर से लिया गया है। प्रत्येक हर एक चैप्टर से एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन उठाए गए हैं। दोस्तों अभी तक मैंने 4 से 5 हिंदी के प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड कर दिए हैं, आप लोग ज़रूर देखना। इसमें भी 15 ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे देखने को। और यदि आप इलेक्ट्रीशियन और Plumber के भी क्वेश्चन पेपर देखने चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी गई है, आप वहां से आसानी से देख सकते हो। दोस्तों चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। दोस्तों ये पेपर देखने से आपको ये अनुभव हो जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे गए थे। ज़रूर लास्ट तक देखना, कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए आते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, निम्न में कौन सा शब्द तद्भव है? ऐसा कौन सा शब्द तद्भव? दोस्तों तत्सम और तद्भव दो होते हैं, इसमें से जो पूछ रहा है तद्भव शब्द पूछ रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, थन। थन शब्द तद्भव है। अगला क्वेश्चन है, कायर का विलोम। कायर, यहाँ पे कायर शब्द दिया गया है, इसका विलोम आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा निडर। कायर यानी जो होता है उसका जो विलोम उल्टा होगा निडर होगा। राइट आंसर सी नंबर होगा। दोस्तों ये पता चला होगा आप लोगों को, एक क्वेश्चन तद्भव से पूछा गया, दूसरा क्वेश्चन विलोम से, तीसरा क्वेश्चन आ गया समास से। हर एक चैप्टर के एक एक क्वेश्चन पूछ रहा है। जैसे यहाँ पे अब समास का क्वेश्चन आ गया, स्नेह मग्न में कौन सी समास है? स्नेह मग्न में कौन सी समास है? इसका जो राइट आंसर होगा तत्पुरुष समास। स्नेह मग्न में तत्पुरुष समास होगी। राइट आंसर फोर्थ नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है, जिसने इंद्रियों पर विजय पाली हो के लिए एक शब्द होता है। जितेंद्रियां। जिसने इंद्रियों पर विजय पाली, मतलब इंद्रियों पर जिसने विजय पाली उसको बोलते हैं जितेंद्रियां। राइट आंसर होगा 3 नंबर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द, तद्भव शब्द। उसके पहले तद्भव शब्द पूछा गया था, अब आ गया तत्सम शब्द। इसका जो है स्तंभ, स्तंभ एक तत्सम शब्द है। तो आपको पता चल गया होगा, 5 क्वेश्चन 5 तरह से पूछे गए, तत्सम, तद्भव, समास, विलोम, यही सारे क्वेश्चन आपको हर एक चैप्टर से एक एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब मूर्खता में कौन सा शब्द प्रत्यय है? अब मूर्खता में कौन सा प्रत्यय है? मूर्खता उपसर्ग एक होता है, एक होता है प्रत्यय। प्रत्यय का मतलब कोई भी शब्द के बाद में लगा हो यानी पीछे लगा हो उसे बोलते हैं प्रत्यय। उपसर्ग यानी कोई शब्द के पहले जो लगा होता है उसे बोलते हैं उपसर्ग। तो यहाँ पे देख लिए, पूछा है प्रत्यय, प्रत्यय यानी कोई शब्द के बाद में। अब इसमें मूर्खता ता जो शब्द लिखा है तो बाद में लगा है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ता, मूर्खता प्रत्यय होगी। उपसर्ग होता तो ये होता फोर्थ नंबर। यहाँ पे यदि उपसर्ग पूछा जाता तो आप ये बताते हैं मुंह, और यदि प्रत्यय है तो ता होगा। अगला है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? आपको यहाँ पे बताना है कि शुद्ध शब्द स्पेलिंग पूछ रहा है। दोस्तों हर एक चैप्टर के हम हिंदी के अपने चैनल पे अपलोड कर दिए हैं हिंदी के पेपर। हर एक चैप्टर के 20 से 30 क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। वर्तनी के हो गया, उपसर्ग प्रत्यय हो गया, संधि हो गई, तरह तरह के क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। आप लोग ज़रूर हिंदी को रट के ही जाना, क्योंकि 15 नंबर बहुत मायने रखती, बहुत सरल आती है। जैसे यहाँ पे पूछ रहा है निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा संतुष्ट। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द जो है संतुष्ट है। राइट आंसर बी नंबर होगा। अब यहाँ पे देख लिया संतुष्ट, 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 तो इसका जो आंसर होगा बी होगा, संतुष्ट। अगला है, निम्न में कौन सा घोड़ा का पर्यायवाची नहीं है? घोड़ा का पर्यायवाची नहीं है लोचन। घोड़ा का पर्यायवाची नहीं है लोचन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी लोचन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है?
भाषण, मोर, भवन। इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, यानी भुजा जो है एक स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य यहाँ पे पूछ रहा है। मैंने उससे बात की थी। यहाँ पे जो शुद्ध वाक्य है, मैं निम्न में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा तीसरा नंबर, मैंने उससे बात की थी। अगला क्वेश्चन है, यमुना किस प्रकार की संज्ञा है? यमुना यहाँ पे पूछ रहा है यमुना कौन सी प्रकार की संज्ञा है? समूहवाचक, द्रव्यवाचक, जातिवाचक, नहीं, व्यक्तिवाचक। यहाँ पे यमुना जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा है। देखिए दोस्तों कितने सरल सरल क्वेश्चन पूछा गया, संज्ञा, सर्वनाम, विलोम, तत्सम, तद्भव, उपसर्ग, प्रत्यय, समास। अगला है, उद्घाटन का संधि विच्छेद होगा। उद्घाटन का संधि विच्छेद, उद्धन घाटन बराबर उद्घाटन, उद्घाटन का यानी उद्धन घाटन बराबर उद्घाटन, यानी संधि विच्छेद का कोई क्वेश्चन एक आ चुका है। ऐसे शब्द पढ़ के जाना जरूर। अब यहाँ से प्रख्यात में कौन सा उपसर्ग है? प्रख्यात, यही होगा प्रा, प्रख्यात में प्रा होगा उपसर्ग। अगला है, लोहा मनाना मुहावरे का सही अर्थ है श्रेष्ठता स्वीकार करना। लोहा मनाना यानी श्रेष्ठता स्वीकार करना, इसका मुहावरे का अर्थ सही होगा। Right answer B number. अगला क्वेश्चन है, अपनी पगड़ी अपने हाथ लोकोक्तियों का आशय है अपनी इज्जत अपने हाथ। इसका राइट आंसर होगा चौथा नंबर। तो इस तरह के 15 क्वेश्चन आपको मिलेंगे हिंदी के। इसी टाइप में आप पढ़ के जाना, तरह तरह के क्वेश्चन, संधि, समास, विलोम, उपसर्ग, प्रत्यय, तद्भव, तत्सम, लोकोक्तियों का अर्थ, मुहावरा, यही क्वेश्चन मिलके आपको 15 नंबर के आ जाएंगे। दोस्तों क्वेश्चन का लेवल अच्छा लगा हो बताने का, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना।